पोशक तत्तो की द्रिष्टी से टमाटर बेहत खास है इनमें विटामिन A और C बड़ी मत्रा में बाया जाता है इसके अलावा टमाटर में अलफा लिपोईक एसिड भी काफी मत्रा में पाया जाता है जो हमारे सरीर में रक्त सरकरा या ब्लट सुगर को नियंद्रित रखने म सहायता करता है और अपने गुड के करण या हमें डायबेटीज के लक्षणों से बचाता है सलाध हो या सूप टमाटरों के सेवन से आपको अधिक फाइवर मिलते हैं ये पाचन क्रिया में सहायक होते हैं इस दिया भोजन से पहले स्टार्टर के लिए भी टमाटर की डिसे सर्व कर सकते हैं टमाटर में पाए जाने वाले पोशक तत्तों जैसे अलफा लिपोईक एसिड लिकूपिन कोलीन फॉलिक एसिड बिटा कैरोटीन और लिटेन प्रोस्टेट कैंसर में आपकी रक्षा करते हैं एक सोद में पाया गया कि ऐसे लोग जो सबता में दस या अध अधिक टमाटर का सेवन करते हैं उन्हें प्रोस्टेट कैंसर का खत्रा अने लोगों के मुकाबले 18 प्रतिशत कम होता है इतना ही नहीं टमाटर में पाया जाने वाला बिटा कैरोटीन कोलो रेक्टेल कैंसर से हमारी रक्षा करता है टमाटर का अधिक सेवन फेफडों और आमाशे के कैंसर की रोग ठाम करता है कोसिस करे की घर पर ही टमाटर का सालसा डिब बनाए या बजार की अपेक्षा हेल्दी होता है चुकि टमाटर फाइवर पोटेशियम विटामिन सी और कोलिन से भरपूर होता है इसलिए यह आपके दिल का खास ख्याल लगता है पोटे पोटेशियम किड्नी में बनने वाली पत्री की भी रोग ठाम करता है टमाटर की सूप में पोटेशियम की मात्रा टमाटर के अन्य डिसेज की तुल्ल में सबसे अधिक होती है इसलिए प्रयास करे की घर पर टमाटर का हेल्दी सूप बनाए पोशक्तत्तों से भरपूर टम को स्वस्त रखने का कारे करता है जो टमाटर में प्रचूर मात्रा में पाया जाता है गर्वती महिला को टमाटर सेंडवीच या कम सोडियम वाले चीज जैसे खाद बदार्थ के साथ देना चाहिए अवशक्ता होने पर अपने डॉक्टर से सला ले बजार में प्रचलित व्य प्लश्ती नहीं है इसके अलावा टमाटर में एंटी ऑक्षिडेंट भी पाये जाते हैं जो आपको समय से पहले बुढ़ा नहीं दिखने देते टमाटर को मैस करके आप इसके पेस्ट को चेहरे पर लगा सकते हैं यह आपके चेहरे पर एक्स्रा आयल को भी कम करता है और त दिखान रहे कि उजित महत्रा में किया गया सेवन ही सेहत के लिए लाबकारी होता है अगर आपको टमाटर से जड़ी जनकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हेल्थ इंफो इंडिया चैनल को सब्सक्राइब करें